क्रेंड्स आज हम आपको होंसाइंस पेकटिंग प्रोडेक्ट में रहे ट्रेवल बैक की हमने स्टीचिंग सुरू की थी कुल्टिंग बताई थी और काटिंग आज हम उसमें पॉकेट तैयार करना बताएंगे इसको कर लेंगे इतना है अधना हूं अफितना आपस लगाना बता रहे हैं हुस्य जो कालनकै जग अशेट चाहिए जैसे मैंने कई पार्स में आपको चैन लगाने लिए डबल ये इस तरह से कोई भी चीज हम बनाते हैं तो ऐसे कटिन तो करेंगे तब ही हमारी दूसी चैन चुड़ेगी तो हम ये चैन जो है पार्स हमारा सीधा हो और चैन हमारी है ओल्टी इस तरह से हम लगाएंगे यह हमने काट ले दोनों के हम पॉकिट से खा रहे हैं इसलिए जो है दोनों में हम इसी तरह से लगाएंगे पार्स हमारा सीधा और चैन हमारी है उल्टी आप दोनों पार्स हमारी है उल्टी अब जो हमें ये कटिंग वाला हिस्सा रखा है इसको भी हम ऐसे इस तरह से ये सीधे से सीधा को जो हम वाला हिस्सा रखा हुआन से नहत लो हम जो हम शींगर गया दीग से हींगर है कि यह हम साथ साथ दो दो पोकेट त्यार कर रहा है डबल डबल पोकेट त्यार कर रहा है प्रेख दो प्रेख दूब है है इसलिप दो प्रेख को पर ना आहरा है कर रहा है तो दूब यहां पैंको ढूसरा आ दो नहीं जो आना सकता है यह इस तरह दिए चैन लगानी है अब हम जो है यह जैन ऐसे हमारी बोड़ रही है यह हम ऐसे स्लाई एक स्लाई और लगाईंगे आज बोड़ने करये आपसदी जैएक पटया आज में पोपेटर्णाया वहाएंगे और जदम ने पिच्छे की साइड से गंदेगी बिताएगे ना वो गंदेगी बेटा देते हैं कट करके करुछाइब घ्राज़ी बिताएगा जाभी साइड़ कि अहीं हुआब ऑचर कि बेटाईब 2سم कि यहां इस टीगर लगाएंगे इस तरदे चेल बाले साइड में इस तरदे इस टीगर का मूह हो वो हमारा चैन की साइड हो इस तरदे एक पोकेट में लएगी और एक छोटी वाली हमने पोकेट कटिंग की थी आपको कटिंग में बताई थी एक पोकेट उस में लएगी अब देखिए मैंने इस टीगर लगा रिया है अब हम पोकेटों को सिलेंगे तो पॉकेट में क्या करना है यह वाला जो प्लेंवाली जो पॉकेट का अब हिस्सा है उसको हम ऐसे रखेंगे जो निशान लगाया है ऐसे इस तरह से यह वाला सीधा नीचे वाला और जो छोटा पाट से वह पॉल्टा इस तरह से रखके हम स्लाइब इस तरह से लगाएं कि अज़ लगाने के बाद हम इसको एसे करने खिए यह मैंने जो यह जिस्तिकर लगाया यह पॉकेट जो है आप ऐसे करके लगाई थी ऐसे बताया फिर आसे करके आप यह जो है हम ऐसे करके शीरी साइट से शिलाए लगा हम सुरू करता है तो वादी पोकेट त्यार हो जाएगी का अधि एक का जो जाए नहीं हो जाए पिर नहीं हो जाए अच्छाग अच्छी आए यहां तक लगा के पर अच्छागा अच्छी में तो थो जा प्रभाव नहीं है यह वाला जो पीला वाला आप छोटा पीस काटा था पट्टी काटी उसमें को दोबारा लगाने यह सिलाएं हमको जरूर लगाने हैं जिससे ना जो भी हमारी कटिंग का भोबी होगा भी भी धुछ जाता है और सुन्दर भी लगती है पॉकेट हमारे पॉकेट लगाने हमने दोनों पॉकेट ही है आपकी त्यार कर लिए अब इसमें हम जो है पाइपिन लगाना सिखाएंगे देखिए मैंने यह जो तनी लगाओंगी न ब्लेक कलर के आती है रोल आता है पूरा इसका उसकी मैंने छोट इसी कटिंग कर लिए और यह जो है प्लाक्टी वाली पाइ लाइगा खराब रहेंगे और इस तरह से हमने यह शुरू करते हैं पाइपिन लगाने अब यह जो है यहां से इस तरह से मोड़ेंगे यह जो देखिए हम चारों साइट से इस तरह से यहां से मोड़ते हुए यहां पर लेके आएंगे पाइटिक को यह प्लास्टिक की पाइपिन है सब जिगा अराम से बिल जाती है और सारे ही लगबार रंगों में आती है जैसे आपको लगान लिए मैंने वह तिर वीडियो में पहली वीडियो में जो है आपको बाइट दिखाई थी देकि भाइट अए जेकिन ही लगवरी ती यह लो कपर में जी मैंने ब्लेक लगाई ए झाल झाल बुझए य। कि यह इस से देते ना कि मतला हमारी इतना छोटी पड़े ना बड़ी हो अब देखिए मैंने चारो तरफ से दोने पार्ट तियार करनी है आज खाली पॉकेणी बनाना सिखाएंगे अराम अराम से सिखाएंगे आपको समझ में आएगा इसलिए मैं हर वीडियो में आपको बोलती हूं कि अराम अराम से सिखाएंगे कोई भी जिजन्दी जन्दी ने सिखाना चाहते इससे आपको समझने नहीं आएगा पार्ट फिर जुड़ने में दिखा था इसलिए अराम अराम से अब देखिए फॉकेट हमारी फ्रेंट की जो यह हो हमारे तयार हो गए पॉकेट आप इससे जोड़ना आगे वीडियो में चिकाएंगे और आप तो को हमारी वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूले और चैनल को सबसे पहले सब्क्राइब करें और लाइकर का बटन जरू दबाएं जिसस में ब्लेक लगाई है क्योंकि ब्लेक का कॉमनेशन सही हो रहा है और वाइट का कॉमनेशन जो है सही नहीं हो रहा है और सभी कलर में पाइपल और चैनल सब चिन मिलती है थैंक यू